Hello friends, welcome to DCS learning. तो बहुत सारे बच्चों ने मेरे को पूछा कि सर WAITING LIST कब आएगा। आपने देखा कि जैसे कि RIE Mysore का B S C B Ed, B A B Ed और एम एस सी एड का रिजल्ट आ चुका है। ये बी ए बी एड का है, ये B S C B Ed P C M का है RIE Mysore का, ठीक है ना। ये बी, ये B S C B Ed C B Z का है RIE Mysore का। और वैसे आ, जो एम एस सी एड का यहाँ पे देख सकते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री हर एक स्ट्रीम का मैसूर का पूरा का पूरा रिजल्ट निकल गया। बी ए और जो बाकी जो बी एड और एम एड वालों का है वो थोड़ा लेट होगा। बाकी B S C B Ed, B A B Ed, M S C Ed सबका रिजल्ट मैसूरू से पब्लिश हो चुका है, ठीक है। और भोपाल से भी आप देख सकते हैं, भोपाल का B A B Ed publish हो चुका है, B S C B Ed publish हो चुका है, पी सी एम और B S C B Ed C B Ed publish हो चुका है। तो सब लोगों ने रिजल्ट देखा, मेरिट लिस्ट देखा। बच्चों ने मेरे को क्वेश्चन पूछा कि सर WAITING LIST कब आएगा और जिनका मतलब नाम नहीं आया उनका कोई चांस है क्या। मैं कुछ कमेंट्स आपको दिखा देता हूँ बच्चों का ताकि आप समझ पाएँ। और फिर मैं आपको देखिए एक और वीडियो ला के मैं आपको समझाऊंगा कि आपको क्या करना है, कौन सा डॉक्यूमेंट जमा करना है, कैसे कैसे काउंसलिंग होगा। तो ऑनलाइन काउंसलिंग होगा तो उसके बारे में आपको डिटेल में समझाऊंगा, क्योंकि अगर आप, अ, वो बात नहीं समझ पाएंगे अच्छे से, क्योंकि कैसे कैसे काउंसलिंग कैसे होगा तो वो थोड़ा दिक्कत हो जाएगा आपका, ठीक है ना। तो ऑनलाइन काउंसलिंग आपको समझना है कैसे होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सर WAITING LIST कब आएगी, जिनका नाम नहीं है उनका होने का चांस है या नहीं। पी सी एम पी सी बी के अकॉर्डिंग बनी हुई है या ओवरऑल मार्क के बेसिस पे, पी सी एम का हो तो पी सी एम का, पी सी बी हो का हो तो पी सी बी का। ऐसे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि सर WAITING LIST कब आएगा ये सब ऐसा, तो मैं आपको समझा देता हूँ यहाँ पे डिटेल में। देखिए सबसे पहले तो आपको जानना होगा जो RIE CEE में कहाँ पे कितना सीट होता है, ये मैंने आपको ऑलरेडी समझाया था, ठीक है। आप कोर्स वाइज टोटल सीट पहले देख लो। पहले बी ए बीएड का मैं दिखा देता हूँ। देखिए भुवनेश्वर और अजमेर में 50-50 है, बाकी भोपाल और मैसूर में कितना कितना है, 40-40 है। इन दोनों का भी पब्लिश हो चुका है, अजमेर और भुवनेश्वर का नहीं हुआ है, ठीक है। आज या कल हो जाएगा, 20 तारीख के अंदर सबका हो जाएगा। तो भोपाल और मैसूर का 40-40 है। तो आपको दिखाता हूँ मेरिट लिस्ट में कितना सीट है और कितना लोग का वैकेंसी होगा तो क्या होगा। देखिए मैं समझाता हूँ आपको। ये भोपाल का है, ठीक है। भोपाल का अगर आप यहाँ, यहाँ पे गिनेंगे तो ये 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44। देखिए 44 है यहाँ पे, ठीक है। 44 45 अप्रोक्सीमेटली है, ठीक है। गिनने में एक दो गड़बड़ हो गया होगा, 45 मान के चलो, 44 45 है। तो कितना सीट है यहाँ पे, हर एक में देखोगे तो 45 के अप्रॉक्सीमेटली लिया गया है। बी एस सी बीएड इसका भी ले लो, फिजिक्स का ले लो, बी ए बीएड का ले लो। तो भोपाल के लिए 40 सीट है, लेकिन लिया कितना गया है यहाँ पे मेरिट लिस्ट में नाम 45 के अप्रॉक्स लिया गया है। तो अगर यहाँ में, यहाँ पे क्या क्या होता है ना कि एक बच्चा कभी कभी आप उनका नाम देख सकते हो कि तीनों के तीनों लिस्ट में भी रहते हैं, ठीक है, तीनों के तीनों लिस्ट में भी रहते हैं। तो वहाँ पे क्या होगा, वो बच्चा पर्टिकुलर किसी एक स्ट्रीम में जाएगा ना, तो एक स्ट्रीम में जाएगा तो उसका सीट तो खाली हो गया दूसरे दूसरे जगह में, और और उस मतलब दो स्ट्रीम में, देखिए तीन स्ट्रीम होता है, ये मान लो स्ट्रीम वन है बी ए बी एड का, ये स्ट्रीम टू है B S C B Ed P C M का, और स्ट्रीम थ्री है मान लो B S C B Ed C B Z का। मान लीजिए एक बच्चे का तीनों जगह पे सिलेक्शन हुआ है, तो वो मान लो यहाँ पे जाता है, स्ट्रीम टू में जाता है, B S C B Ed P C M में जाता है, ठीक है, यहाँ पे वो ज्वाइन करता है, ठीक है। तो ये वाला सीट और उसका ये वाला सीट खाली हो जाएगा ना, ये वाला सीट खाली हो गया, ये वाला सीट खाली हो गया, ऐसे करके दो सीट खाली हो गया टोटल, है कि नहीं। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा जो पाँच लिए गए हैं उनका एडमिशन यहाँ पे होगा। सबसे पहली बात, अगर वैसे करके भी चालीस सीट पूरा पूरा फुल हो जाता है, ठीक है ना, ये जो पाँच पाँच एक्स्ट्रा लिया गया मतलब पंद्रह एक्स्ट्रा लिया गया है टोटल, तो पंद्रह जो एक्स्ट्रा लिया गया उसमें अगर पूरा टोटल तीन तीन स्ट्रीम का चालीस into three one twenty fill up हो जाता है तो कोई मेरिट लिस्ट नहीं निकालेंगे, ठीक है ना। या फिर ये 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 जो चालीस किसी भी हालत में ये पाँच यहाँ पे जो एडजस्ट करके फिलअप होता है तो और दूसरा मेरिट लिस्ट या फिर दूसरा WAITING LIST नहीं निकलेगा। लेकिन मान लो क्या होता है कि कुछ बच्चे नीट वगैरह में चले जाते हैं और यहाँ पे खाली होकर तीस हो जाता है या पैंतीस कुछ भी हो जाता है, ठीक है, तो बाकी के नेक्स्ट जो दो लोग होंगे उनको बुलाएंगे, दो या फिर पाँच दस लोगों का, ठीक है ना। नेक्स्ट दो लोगों को फ़ोन करके या फिर ईमेल करके कुछ पूछ सकते हैं, बोल सकते हैं, या फिर ज़्यादा वैकेंसी होगा तो वहाँ पे एक और मेरिट लिस्ट या फिर WAITING LIST, WAITING LIST तो नहीं, एक और मेरिट लिस्ट ही होगा, WAITING LIST आता तो सेम टाइम में आ जाता, तो एक और मेरिट लिस्ट ही होगा, ठीक है ना। उसमें वो बता देंगे कि किन किन को एडमिशन लेने के लिए आना है, ठीक है। छोटा सा लिस्ट जारी करेंगे, बहुत बड़ा लिस्ट नहीं होगा, उसके लिए भी अपडेट, उसके रिगार्डिंग अपडेट यहाँ पे मिल जाएगा। एम एस सी एड का बात करेंगे तो मैंने आपको बताया था एम एस सी एड में कितना सीट होता है, पंद्रह सीट होता है, लेकिन यहाँ पे अट्ठारह लिया गया है, तो इनमें से तीन बच्चे अगर हट भी गए तो ये फुल हो जाता है, ठीक है ना। इनमें से तीन बच्चे अगर हट भी गए तो ये पूरा फुल हो जाता है, तो यहाँ पे चांसेस बहुत कम है। हाँ, अगर क्या होता है ना, बहुत सारे देख, जैसे इनका नाम आप बहुत बार देखोगे अजलन का, ठीक है ना, तो इनमें ये जो है पर्टिकुलर किसी एक में ज्वाइन करेंगी तो खाली हो गया। ऐसे मान लो बहुत सारे बच्चे हैं, तो अगर बहुत सारा खाली हो जाता है तो एक टोटल लिस्ट निकाल लेंगे, वो एक ही लिस्ट में तीनों का नाम रहेगा, एम एस सी एड का, फिजिक्स केमिस्ट्री पे मैथ का, और ऐसे बी एस सी बी एड हर एक जगह का, हर एक आर आई का ये सीक्वेंस होने वाला है, ठीक है ना। तो अगर पंद्रह फिलअप हो जाता है तो कोई लिस्ट नहीं निकलेगा, और यहाँ पे खाली हो जाता है तो फिर लिस्ट निकलेगा। टोटल यहाँ का फोर्टी फाइव सीट है एम एस सी एड के लिए। यहाँ पे जैसे जैसे मैंने आपको भोपाल के लिए इंटीग्रेटेड वालों का एक सौ बीस सीट बोला, यहाँ पे कितना एम एस सी एड के लिए फोर्टी फाइव है, लेकिन यहाँ पे मैसूर में अभी कितना है, मैसूर में भी इंटीग्रेटेड वालों के लिए मतलब B S C B Ed, B A B Ed और जो B S C B Ed, C B J M, C B Z, B S C B Ed, P C M, ठीक है ना, पी सी एम और सी बी जेड, ये तीन स्ट्रीम में टोटल यहाँ पे भी एक सौ बीस सीट है ना, यहाँ पे भी एक सौ बीस सीट है, यहाँ पे भी कितना लिया है आपको पता है, यहाँ पे टोटल नंबर यहाँ पे लिखा है, है कि नहीं, टोटल नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना लोगों को लिया गया है। टोटल सीट कितना है, फोर्टी फोर लिया गया, टोटल सीट है चालीस, ठीक है ना। हर एक स्ट्रीम से मान लो फोर्टी फोर, फोर्टी फोर लिया गया है, उनको फिलअप करना है चालीस, अगर चालीस फिल हो जाते हैं तो फिर यहाँ पे दूसरा लिस्ट नहीं निकलेगा। अगर 40 फिल नहीं होते हैं, बहुत सारे बच्चे मतलब उनका रह जाता है, मान लो बस बस और मतलब 120 सीट है 110 फिलअप हो गया 10 सीट चाहिए। तो 10 सीट चाहिए तो वो 15 लोगों का एक लिस्ट निकाल देंगे, या फिर 15 या 16 लोगों का कुछ लोगों का लिस्ट निकाल देंगे और उनको बोलेंगे कि आप एडमिशन करो, ठीक है। और इस बार ऑनलाइन एडमिशन हो रहा है तो किसी को ज़्यादा ज़्यादा मतलब टाइम नहीं लगेगा वहाँ पर ट्रैवल करने के लिए, तो आराम से घर बैठे आप एडमिशन करा सकते हो। तो इसीलिए कभी भी कोई भी नोटिफिकेशन उनके तरफ से जारी हो सकता है, इसलिए एक तो आपको अपने चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखो। दूसरा चीज़, आप वेबसाइट के साथ भी बने रहो, जो आपका सीई वाला वेबसाइट है ना, यहाँ पे जाओ, यहाँ पे जो भी आपका इंस्टीट्यूट में ढूंढना है उसका ढूंढ लो। मान लो आपको आर आई अजमेर का नहीं निकला है, अजमेर का ढूंढो, आप यहाँ पे इंस्टीट्यूट सेक्शन में जाओ, भुवनेश्वर का ढूंढो, ठीक है ना। आप थोड़ा थोड़ा अपने भी टाइम देते रहो, मैं तो मैं तो कर दूंगा, किसी भी हाल में आपके लिए वीडियो बना दूंगा, क्योंकि आप लोग ही मेरे को मैसेज करते हो कि सर रिजल्ट आ गया, ठीक है ना। मैं बहुत सारे काम में बिजी रहता हूँ, तो आप लोग खुद मैसेज कर देते हो कि सर रिजल्ट आ गया, आप लोग खुद, इवन आप लोग खुद पीडीएफ भी मेरे को सेंड करते हो। बहुत सारे बच्चों ने खुद मेरे को पीडीएफ सेंड किया कि सर ये वाला रिजल्ट आया, सर वीडियो बनाओ, तो मैं खुशी लगता है मेरे को बहुत ज़्यादा कि आप लोग इतना प्यार करते हो, ठीक है। तो वो, वो टीचर के लिए वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि बच्चे प्यार करें, पैसा वैसा नहीं मिलेगा तो भी मतलब ये है, अलग बात है, लेकिन जब बच्चे प्यार करते तो बहुत खुशी मिलती है। तो यही आपको मैं समझाना था। यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया गया है और इन एक्स्ट्रा में फिलअप नहीं होता है तभी जाके लिस्ट निकलेगा दूसरा वाला, ठीक है ना, मेरिट लिस्ट दूसरा वाला होगा, या फिर उसको बोलते हैं वैकेंट सीट का फिलअप, उसमें लिखा होगा वैकेंट सीट, ठीक है ना, वैकेंट सीट का फिलअप लिखा होगा, ठीक है ना, और फिलअप वैकेंट सीट ऐसा करके कुछ नोटिस आएगा, मैं आपको समझा दूंगा एक वीडियो में। तो बस इतना आपको समझाना था। एक और वीडियो में मैं अभी तुरंत एक वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं क्या डॉक्यूमेंट, जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है पहले तो मैं उनको कंग्रेचुलेसन करना चाहता हूँ, और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करना है उसके बारे, उसके रिगार्डिंग एक वीडियो मैं ला रहा हूँ। हाँ, कुछ कुछ लोगों का एक डाउट था कि सर यहाँ पे जनरल में, जनरल कैटेगरी में एस सी एस टी कैसे आए, ये भी समझाऊंगा अगले वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो पे, thank you.